जिस समाज में कुछ वर्गों के लोग जो कुछ चाहें वह सब कुछ कर सकें और बाकी वह सब भी न कर सकें जो उन्हें करना चाहिए, उस समाज के अपने गुण होते होंगे, लेकिन इसमें स्वतंत्रता शामिल नहीं होगी। अगर इंसानों के अनुरूप जीने की सुविधा कुछ लोगों तक ही सीमित है, तब जिस सुविधा को आमतौर पर स्वतंत्रता कहा जाता है उसे विशेषाधिकार कहना उचित होगा। देश का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। इसे अंगीकृत और अधिनियमित 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को ही कर लिया गया और इसीलिए इस दिन को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा संविधान दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा वर्ष 2015 को कर दी गई थी। दिलचस्प बात यह है कि यह दिवस मनाए जाने का चलन उस साल शुरू हुआ जब डॉक्टर अंबेडकर की 125वीं जन्मशती मनाई जा रही थी। यह राष्ट्र की तरफ से Dr. Bhimrao Ambedkar जी को दी गई श्रद्धांजलि है। नमस्कार, मेरा नाम है ViradDubey और इस संविधान दिवस के उपलक्ष्य में अपने इस शख्सियत कार्यक्रम में आज हम बात करेंगे Dr. Bhimrao Ambedkar जी की, जिन्हें भारतीय संविधान का वास्तुकार या निर्माता कहा जाता है। दोस्तों, सवाल उठता है कि संविधान सभा की ज्यादातर बैठकों में औसतन 300 सदस्य मौजूद रहे और सभी सदस्यों को संविधान के निर्माण में समान अधिकार प्राप्त होता था, तो आखिर क्यों डॉक्टर अंबेडकर को भारतीय संविधान का मुख्य वास्तुकार या निर्माता कहा जाता है? आज के इस सेशन में हम इस प्रश्न के उत्तर की तलाश करेंगे, लेकिन उससे पहले हम डॉक्टर अंबेडकर के भारतीय संविधान के निर्माण एवं राजनीति में क्या योगदान रहे हैं उसको पहले आइए जान लेते हैं। 14 अप्रैल सन 1891 को वर्तमान मध्य प्रदेश के महू नामक गांव में तत्कालीन समय में अछूती समझे जाने वाली महार जाति में Dr. Bhimrao Ambedkar का जन्म हुआ था। उनका मूल गांव महाराष्ट्र के रत्नागिरी जिले के खेड़ा तालुका के एक छोटे से गांव अंबेवड़े का था। पिता रामजी मालोजी सकपाल और माता भीमाबाई की 14वीं संतान थे Dr. Bhimrao Ambedkar. डॉक्टर अंबेडकर न केवल अपने परिवार बल्कि अपने समाज और गांव में सबसे अधिक पढ़े लिखे व्यक्तियों में से भी थे। समाज में स्वयं अंबेडकर को कई बार अपमानजनक व्यवहार का सामना करना पड़ा था। इन सब का सामना करते हुए उन्होंने न केवल अछूत मानी जाने वाली जातियों के उत्थान के लिए और उन्हें समाज में सम्मानजनक स्थान दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, बल्कि संविधान में उनके लिए प्रावधान किए जाने में भी अहम भूमिका निभाई है। भारत की स्वतंत्रता के पश्चात कैबिनेट मिशन योजना के तहत भारतीय संविधान सभा और संविधान का निर्माण हुआ और उसमें भी उनका अमूल्य योगदान रहा। उनके योगदान को देखते हुए डॉक्टर अंबेडकर को भारतीय संविधान का सृजनकर्ता, निर्माता और जनक कहा जाता है। डॉक्टर अंबेडकर इस सम्मान तक कैसे पहुंचे, इसके बारे में जानने से पहले आइए एक नजर डालते हैं उनके राजनीतिक जीवन में।
1919 तक भारत में अस्पृश्यों को ब्रिटिश सरकार से राजनीतिक और सामाजिक अधिकार नहीं मिले थे, लेकिन जब साउथ बैरो की अध्यक्षता वाली मताधिकार कमेटी बंबई प्रांत में आई, तब सिडेनहम कॉलेज के प्रोफेसर डॉक्टर अंबेडकर ने अछूतों के प्रतिनिधि के रूप में भारत सरकार अधिनियम 1919 पर साउथ बरो मताधिकार कमेटी के सामने गवाही दी और 50 पत्रों का मुद्रित बयान प्रस्तुत कर दिया। उनकी मांगे थी कि अछूतों को वोट देने का अधिकार होना चाहिए, उन्हें चुनाव में खड़े होने में सक्षम होना चाहिए, उनके मतदाताओं के लिए अलग निर्वाचन क्षेत्र होने चाहिए, अछूत प्रतिनिधियों को अछूत मतदाताओं द्वारा ही चुना जाना चाहिए और अछूतों को अछूतों में सीट दी जानी चाहिए, जनसंख्या के अनुपात में निर्वाचन क्षेत्र इत्यादि। उनके प्रभाव में अछूत सामाजिक कार्यकर्ताओं और नेताओं ने बैठकें की और अपनी मांगों को लेकर प्रस्ताव पारित कर उन्हें ब्रिटिश सरकार को भेज दिया। इससे पहले अर्थशास्त्र के अध्ययन के लिए उन्होंने London School of Economics and Political Science में उन्होंने प्रवेश लिया था। उन्हें बड़ौदा रियासत की ओर से छात्रवृत्ति प्राप्त होती थी, किंतु अब उसे समाप्त कर दिए जाने के कारण उन्हें अध्ययन छोड़ना पड़ा था। अंततः डॉक्टर अंबेडकर 21 अगस्त 1917 को बंबई पहुंचे थे। भारत आकर वे महाराजा बड़ौदा से मिले और उन्होंने अपनी सेवाएं उन्हें अर्पित करी। महाराजा बड़ौदा उन्हें अपना अर्थमंत्री बनाना चाहते थे, अतः अर्थ विभाग की भीतरी बातों का अनुभव प्राप्त करने के लिए उन्हें Baroda state of deputy accountant general के पद पर काम करने का आदेश दिया गया। इतने उच्च पद पर रहते हुए भी अधीनस्थ अधिकारियों और कर्मचारियों का व्यवहार उनके प्रति ठीक नहीं था। इसका कारण था उनका अस्पृश्य होना। वे अपमान का घूंट पीते हुए वहीं काम कर रहे थे, किंतु जब अस्पृश्य होने के कारण पारसी होटल से उनका बोरिया बिस्तर गोल कर दिया गया और महाराज के कहने पर भी मंत्री महोदय उनके आवास की कोई व्यवस्था नहीं कर सके, तो विवश होकर वे सितंबर 1917 ईस्वी को मुंबई लौट आए। उन्होंने 5 सितंबर 1917 को सिडनहम कॉलेज के अध्यापक पद के लिए प्रार्थना पत्र भेजा। वहां पर उन्हें 450 रुपए मासिक पर अर्थशास्त्र और राजनीति शास्त्र विषय के प्राध्यापक के रूप में अस्थायी नौकरी मिल गई। वे अपने अध्यापन के कारण ही शीघ्र ही शिक्षार्थियों में लोकप्रिय हो गए। इसी दौरान साउथ बरो मताधिकार कमेटी के सामने गवाही में अछूतों के बारे में प्रबल समर्थन करते हुए उन्हें यह महसूस हुआ कि इस बारे में समाचार पत्र की सहायता लेनी चाहिए। वे सन 1919 ईस्वी में कोल्हापुरवासी दत्तोबा पवार के द्वारा कोल्हापुर के छत्रपति शाहूजी महाराज के संपर्क में आए थे। उनकी मदद से उन्होंने मूक नायक पाक्षिक पत्रिका का प्रकाशन दलित आंदोलन के मुख्य पत्र के रूप में किया था। इसके अलावा एक अग्रलेख में उन्होंने लिखा था कि भारतीयों को ब्रिटिश शासन से मुक्ति चाहिए, अपना स्वराज चाहिए, तो उन्हें दलितों को पहले मुक्त कराना चाहिए। परंतु यह पाक्षिक अर्थाभाव के कारण थोड़े ही समय पश्चात बंद हो गया था। आज के सेशन में इसके बारे में हम और भी ज्यादा बात करेंगे, परंतु आगे बढ़ने से पहले आपको एक जरूरी सूचना दे देता हूं। दोस्तों, 14 दिसंबर 2023 से शाम 6 बजे UPSC IAS के लिए GS foundation P2I batch StudyIQ के द्वारा जारी कर दिया गया है।
आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। एडमिशन लेने के लिए विरद लाइव कोड का यदि अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो यह बैच आपको मात्र चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे में प्राप्त हो सकेगा। इसके अलावा प्रारंभिक परीक्षा के लिए विशेष तौर से तैयार किए गए एस आई पी प्लस दो हज़ार चौबीस बैच में भी आप एडमिशन ले सकते हैं। इस बैच में एडमिशन लेने के लिए आप विरद लाइव कोड का इस्तेमाल करें। यह बैच 4 दिसंबर से शाम 5 बजे से शुरू होने वाला है। इसकी फी 7499 यानी 7499 प्राप्त हो सकेगी। इसके अलावा क्योंकि 2024 की प्रारंभिक परीक्षा निकट है, इसलिए जरूरी है कि आप टेस्ट सीरीज अवश्य लगाएं। StudyIQ IAS के माध्यम से आपको शानदार टेस्ट सीरीज भी प्रदान की जा रही हैं। ये टेस्ट सीरीज क्लासेस 2 दिसंबर 2023 से प्रारंभ हो सकेंगी। इसमें आपको 100 से अधिक मॉक टेस्ट, साथ ही साथ 6500 से अधिक एमसीक्यू इत्यादि प्राप्त होंगे, जिनके वीडियो लेक्चर्स विस्तार सहित आपको प्रदान किए जाएंगे। साथ ही पीडीएफ उत्तर व्याख्या सहित मिलेगी। इस बैच में एडमिशन लेने के लिए भी आप विरद लाइव कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं और तब यह आपको तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आसानी से प्राप्त हो सकेगी। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। दिसंबर 1926 में बंबई के गवर्नर हेनरी स्टेवल लॉरेंस ने डॉक्टर अंबेडकर को बंबई विधान परिषद यानी बॉम्बे लेजिस्लेटिव काउंसिल के सदस्य के रूप में नियुक्त किया था। यहां से बाबा साहेब के राजनीतिक सफर की शुरुआत हुई। बंबई विधान परिषद में उन्होंने अक्सर सामाजिक एवं आर्थिक विषयों पर भाषण दिए। वे 1936 तक बंबई विधान परिषद के सदस्य रहे। इसी बीच बाबा साहेब को 1930 में लंदन में आयोजित पहले गोलमेज सम्मेलन में अनटचेबल्स की ओर से आमंत्रित किया गया। इस सम्मेलन में उन्हें भारत में अछूतों की स्थिति के बारे में आवाज उठानी थी और अस्पृश्यता और उन्मूलन की उन्होंने मांग की थी। उन्होंने पहले और दूसरे गोलमेज सम्मेलनों में दलितों के मौलिक अधिकारों का एक घोषणा पत्र तैयार किया और अल्पसंख्यकों के लिए नियुक्त समिति को प्रस्तुत कर दिया। बाबा साहेब ने अपने घोषणा पत्र में अछूतों के लिए एक अलग निर्वाचन क्षेत्र की मांग की। इस मांग को ब्रिटिश सरकार ने स्वीकार कर लिया, लेकिन महात्मा गांधी ने स्वतंत्र निर्वाचन क्षेत्र की अवधारणा का कड़ा विरोध किया और इसके खिलाफ पुणे की यरवदा जेल में उन्होंने आमरण अनशन शुरू कर दिया। इसकी परिणति पुणे समझौते के रूप में हुई। किसी समाज में उस देश के आम लोगों का जीवन पथ राजनीतिक स्थिति से आकार लेता है। राजनीतिक शक्ति लोगों की आकांक्षाओं का प्रतीक है, जिसके हाथ में यह होता है उन्हें लोगों की आशाओं और सपनों को साकार करने का अवसर मिलता है। ऐसा डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर महसूस किया करते थे। डॉक्टर अंबेडकर का मानना था, चूंकि इस प्रदेश में कांग्रेस पार्टी का नेतृत्व पूंजीपतियों, जमींदारों और ब्राह्मणों के हाथों में है, इसलिए राजनीतिक सत्ता उनके हाथों में ही होगी और दलित मेहनतकश समाज को गुलामों की तरह माना जाएगा। ऐसा होने से रोकने के लिए उन्होंने लोकतांत्रिक मूल्यों पर आधारित एक इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी बनाने का फैसला किया।
अस्पृश्य वर्गों की स्वतंत्र राजनीतिक पहचान स्थापित करने के लिए बाबा साहेब ने 1936 में इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना की। 17 फरवरी सन 1937 को इस पार्टी के 17 उम्मीदवारों में से 15 मुंबई क्षेत्र के प्रांतीय विधानसभा चुनाव में चुने गए थे। जीतने वाले 15 उम्मीदवारों में से 13 इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी के थे और 2 इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी द्वारा समर्थित थे। यह पार्टी के लिए अब तक की सबसे बड़ी उपलब्धि थी। इस समय डॉक्टर अंबेडकर को बॉम्बे विधानसभा के सदस्य यानी विधायक के रूप में चुना गया। यह उनके राजनीतिक सफर का दूसरा चरण था। कांग्रेस के बाद सबसे अधिक सीटें इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी को ही मिली थीं, इसलिए बाबा साहेब मुंबई विधानसभा में विपक्ष के नेता बन गए थे। 1937 में बॉम्बे विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने बाबा साहेब के खिलाफ पहले दलित कैंडिडेट बालू पलवनकर को मैदान में उतारा। वल्लभ भाई पटेल जी की जिद थी कि बालू को चुनाव लड़ना चाहिए। इस कड़े चुनाव में अंबेडकर को 13,245 वोट मिले और बालू को 11,225 वोट मिले। डॉक्टर अंबेडकर 1937 से 1942 तक बॉम्बे विधानसभा के सदस्य रहे और इस दौरान उन्होंने बंबई विधानसभा के विपक्ष के नेता के रूप में भी कार्य किया। डॉक्टर अंबेडकर ने अपनी राजनीतिक पार्टी को एक राष्ट्रीय चरित्र देने और सभी अनुसूचित जातियों को इस पार्टी के बैनर तले लाने के लिए 1942 में अखिल भारतीय अनुसूचित जाति संघ यानी शेड्यूल कास्ट फेडरेशन की स्थापना की। अनुसूचित जाति संघ एक सामाजिक राजनीतिक संगठन था जिसका मुख्य उद्देश्य दलित उत्पीड़ित समुदाय के अधिकारों के लिए अभियान चलाना था। 1942 और 1946 के बीच डॉक्टर अंबेडकर ने भारत की तत्कालीन केंद्र सरकार की रक्षा सलाहकार समिति और वायसराय की कार्यकारी समिति में श्रम मंत्री के रूप में कार्य किया। डॉक्टर अंबेडकर 1942 से 1946 के बीच वायसराय की कार्यकारी परिषद यानी कि ब्रिटिश भारत के केंद्रीय मंत्रिमंडल में कैबिनेट मंत्री रहे थे। उनके पास श्रम, ऊर्जा और सिंचाई मंत्रालय था। श्रम मंत्री, ऊर्जा मंत्री और सिंचाई मंत्री के रूप में बाबा साहेब का कार्य आधुनिक भारत के निर्माण के लिए महत्वपूर्ण रहा। बाबा साहेब ने श्रम, पानी और बिजली के संबंध में कई उपचारात्मक योजनाएं लागू की थी। उन्होंने ऊर्जा साक्षरता और जल साक्षरता पर भी लिखा और मार्गदर्शन किया। बाबा साहेब ने भारत के स्वतंत्रता संग्राम में सक्रिय रूप से भी भाग लिया। बाबा साहेब का विचार था कि भारत की सत्ता अंग्रेजों की बजाय भारतीयों के हाथों में होनी चाहिए, लेकिन वे नहीं चाहते थे कि अंग्रेजों के जाने के बाद भारत में सरकार की सत्ता चंद रूढ़िवादी हिंदुओं के हाथों में रहे। उन्हें यकीन था कि केवल रूढ़िवादी हिंदुओं के सत्ता में रहते अछूतों और औरतों की दयनीय स्थिति में सुधार नहीं होगा। वे सत्ता में समाज के सभी वर्गों का प्रतिनिधित्व करना चाहते थे ताकि समाज के सभी वर्गों में सुधार हो, विशेषकर पिछड़े समूहों में। मुस्लिम लीग के लाहौर प्रस्ताव 1940 में पाकिस्तान की मांग के बाद डॉक्टर अंबेडकर ने थॉट्स ऑन पाकिस्तान नामक 400 पन्नों की एक पुस्तक लिखी थी, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान की अवधारणा का विश्लेषण भी किया था। उन्होंने मुसलमानों के लिए एक अलग पाकिस्तान की मुस्लिम लीग की मांग की आलोचना की।
अंबेडकर राष्ट्र के जियो कल्चर कॉन्सेप्ट पर विश्वास करते थे, यानी कि बाबा साहेब भारत को लेकर ये मानते थे कि भारत को प्रकृति ने ही एकल भौगोलिक इकाई के रूप में बनाया है, लिहाजा उसे दो भागों में नहीं बांटा जाना चाहिए। भारत से अंग्रेजों की वापसी का फैसला किया गया और ब्रिटिश संसद ने एक अधिनियम पारित किया और भारतीयों पर भारत के लिए एक नए संविधान का मसौदा तैयार करने की जिम्मेदारी सौंप दी। संविधान सभा में प्रवेश के लिए कई उम्मीदवार चुनाव में खड़े हुए। बाबा साहेब ने भी अछूतों के अधिकारों के संरक्षण के लिए संविधान सभा में जाने का प्रयास किया, लेकिन डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर का राजनीतिक दल अखिल भारतीय अनुसूचित जाति संघ भारतीय संविधान सभा के 1946 के चुनावों में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाया। बाद में डॉक्टर अंबेडकर को बंगाल प्रांत, जो कि वर्तमान बांग्लादेश में एक निर्वाचन क्षेत्र के संविधान सभा के लिए चुना गया, जहां उनकी मदद जोगेंद्र नाथ मंडल ने की थी। बाबा साहेब 1946 में संविधान सभा के सदस्य बने। 30 अगस्त 1947 को संविधान सभा ने सात सदस्यीय ड्राफ्टिंग कमेटी का गठन किया, जिसमें डॉक्टर अंबेडकर जी सदस्य थे। अगले दिन यानी 31 अगस्त 1947 में बाबा साहेब को संविधान मसौदा समिति के अध्यक्ष के रूप में चुन लिया गया था। बाबा साहेब द्वारा बनाया गया भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हो गया। डॉक्टर अंबेडकर को भारत के संविधान के निर्माण में उनके प्रमुख योगदान के कारण भारतीय संविधान के निर्माता के रूप में जाना जाता है। आजादी के बाद डॉक्टर अंबेडकर को नेहरू मंत्रिमंडल में भारत के कानून और न्याय मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया था। हालांकि उन्होंने संसद में प्रयुक्त हिंदू कोड बिल के विरोध के कारण नेहरू के मंत्रिमंडल पद से इस्तीफा दे दिया था। 3 अगस्त 1947 को ब्रिटिश संसद द्वारा 15 जुलाई 1947 को भारतीय स्वतंत्रता प्रस्ताव पारित करने के बाद भारत के मंत्रिमंडल में मंत्रियों के नामों की घोषणा की गई थी। इसमें डॉक्टर अंबेडकर को कानून और न्याय मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया था। इसके बाद डॉक्टर अंबेडकर भारतीय संविधान समिति के अध्यक्ष और कानून और न्याय मंत्री की दोहरी जिम्मेदारी निभा रहे थे। बाबा साहेब ने 15 अगस्त को देश के स्वतंत्र होने के बाद सितंबर 1947 में प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री के रूप में शपथ ली। बार एसोसिएशन ऑफ बॉम्बे ने उन्हें 6 अगस्त 1947 को स्वतंत्र भारत की पहली कैबिनेट मंत्री बनने के उपलक्ष्य में सम्मानित किया था। वे सितंबर 1947 से अक्टूबर 1951 तक इस पद पर रहे थे। अंबेडकर ने 27 सितंबर 1951 को प्रधानमंत्री नेहरू को मंत्री के रूप में अपना इस्तीफा भेज दिया। नेहरू ने उसी दिन उसे स्वीकार भी कर लिया, लेकिन 1 अक्टूबर 1951 को अंबेडकर ने नेहरू को पत्र लिखकर अनुरोध किया कि 6 अक्टूबर 1951 को लोकसभा में अपने इस्तीफे के निवेदन देने तक इस्तीफा स्थगित कर दिया जाए। 4 अक्टूबर 1951 को नेहरू ने डॉक्टर अंबेडकर को सूचित किया कि उनका अनुरोध स्वीकार कर लिया गया है। 6 अक्टूबर उन्नीस को सुबह 10 बजे से 11 बजे के बीच डॉक्टर अंबेडकर को लोकसभा में अपना त्यागपत्र निवेदन पढ़ना था, लेकिन लोकसभा के तत्कालीन डिप्टी स्पीकर अनंत शयनम अयंगर ने इस बयान को शाम 6 बजे पढ़ने का आदेश दिया। डॉक्टर अंबेडकर को समय में यह बदलाव अनुचित लगा और वे गुस्से में लोकसभा से बाहर चले गए। लोकसभा के बाहर उन्होंने मीडिया या प्रेस के प्रतिनिधियों को इस्तीफे का लिखित बयान दे दिया। कानून मंत्री के पद से इस्तीफा देने के बाद बाबा साहेब अंबेडकर लोकसभा चुनाव में खड़े हुए। उन्होंने बॉम्बे नॉर्थ से उन्नीस सौ बावन का पहला भारतीय लोकसभा का चुनाव लड़ा, लेकिन वो अपने पूर्व सहयोगी और कांग्रेस उम्मीदवार नारायण सदोबा से हार गए। फिर उन्नीस सौ बावन में डॉक्टर अंबेडकर राज्यसभा के सदस्य बने। उन्नीस सौ चौवन में उन्होंने फिर से भंडारा से उपचुनाव में लोकसभा में प्रवेश करने का प्रयास किया, लेकिन वे तीसरे स्थान पर रहे थे। इसमें भी कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार की ही जीत हुई थी। उन्नीस सौ सत्तावन में दूसरे आम लोकसभा के चुनाव होने थे, लेकिन उससे पहले उनका निधन हो गया। डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर ने दो कार्यकाल के लिए भारतीय संसद के ऊपरी सदन यानी राज्यसभा में बॉम्बे का प्रतिनिधित्व किया था। राज्यसभा सदस्य के रूप में उनका पहला कार्यकाल 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन से 2 अप्रैल उन्नीस सौ छप्पन तक रहा था और उनका दूसरा कार्यकाल 3 अप्रैल उन्नीस सौ छप्पन से 2 अप्रैल उन्नीस सौ बासठ तक रहा था, किंतु अपने दूसरे कार्यकाल के दौरान 6 दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन को ही उनका निधन हो गया। उन्नीस सौ छप्पन में बाबा साहेब ने अनुसूचित जाति संघ को भंग करने और रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया के गठन की घोषणा की थी, लेकिन इस पार्टी के गठन से पहले उनकी मृत्यु हो गई और उसके बाद उनके अनुयायियों और कार्यकर्ताओं ने यह पार्टी बनाने की योजना बनाई। रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया की स्थापना के लिए 1 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को नागपुर में प्रेसिडियम में बैठक हुई। इस बैठक में N Shivraj, Yashwant Ambedkar, P T Borale, A G Pawar और दत्ता कट्टी, साथ ही दत्ता रूपवते भी मौजूद थे। इसके तीसरे दिन 3 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया का गठन हुआ। एन शिवराज को पार्टी अध्यक्ष चुना गया और वे अपने निधन तक इस पार्टी के अध्यक्ष बने रहे। उन्नीस सौ सत्तावन में दूसरी लोकसभा में इस दल के 9 सदस्य निर्वाचित हुए थे। ये बाबा साहेब की पार्टी का सर्वोच्च उपलब्धि रहा है। आइए अब एक नजर डालते हैं बाबा साहेब के संविधान निर्माण के योगदान पर। Dr. Bhimrao Ambedkar ने संविधान सभा के सदस्य के रूप में सर्वप्रथम मुंबई से चुनाव लड़ा था, लेकिन वह चुनाव में विजय प्राप्त नहीं कर सके थे। डॉक्टर अंबेडकर जैसा विद्वान संविधान सभा का सदस्य हो, यह उस समय की जरूरत भी थी और तत्कालीन समय में कांग्रेस के वरिष्ठ सदस्यों की इच्छा भी थी। अंबेडकर एक बार फिर से मुस्लिम लीग के सहयोग से बंगाल से संविधान सभा के सदस्य बने, लेकिन कहा जाता है ना कि हर अच्छे काम में मुसीबतें तो आती हैं, समस्याएं तो आती हैं। बंगाल से संविधान सभा का सदस्य बनने के बाद भारत के बंटवारे के परिणाम स्वरूप बंगाल का वह क्षेत्र जयसुर कुलना, पूर्व पाकिस्तान, वर्तमान में जो बांग्लादेश में स्थित है, वहां चला गया। अतः एक बार फिर से वह संविधान सभा के सदस्य नहीं रहे। मुंबई के तत्कालीन प्रधानमंत्री बीजी खेर के परामर्श पर संविधान सभा के सदस्य एम आर जयकर ने अपने पद से त्यागपत्र दे दिया और फिर वहां से अंबेडकर को संविधान सभा के सदस्य के रूप में चुनाव लड़ाया गया, जहां से वे विजयी रहे।
संविधान निर्माण के कार्य में संविधान से संबंधित अनेक समितियों का गठन किया गया, जिसमें एक सबसे प्रमुख समिति थी प्रारूप समिति, जिसे ड्राफ्टिंग कमेटी या पांडुलेखन समिति भी कहा जाता है। इस समिति का गठन सत्यनारायण सिन्हा के प्रस्ताव पर सन 1947 में 29 अगस्त को किया गया था। इस समिति में एक अध्यक्ष और छह सदस्य थे। इस समिति के अध्यक्ष Dr. Bhimrao Ambedkar थे। यहां ध्यान रखना आवश्यक है कि डॉक्टर अंबेडकर प्रारूप समिति के निर्विरोध अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे, जिसकी पहली बैठक 30 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आयोजित हुई थी। प्रारूप समिति ने भारतीय संविधान का प्रारूप 21 फरवरी 1948 को संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को सौंपा था। यहां से ध्यान रखना यह भी जरूरी है कि पहला प्रारूप संविधान सभा के विधिक सलाहकार बी एन राव जी ने तैयार किया था। संविधान निर्माण में संविधान सभा के कुल तीन वाचन हुए थे, जिसमें से तीसरा यानी अंतिम वाचन 17 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक हुआ था। इस वाचन के शुरुआत में ही संविधान सभा में डॉक्टर अंबेडकर ने प्रस्ताव रखा था कि संविधान को सभा ने जिस रूप में स्वीकार किया है उसी रूप में उसे पारित किया जाए। डॉक्टर अंबेडकर द्वारा रखा गया प्रस्ताव 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकृत हुआ और इसी दिन से इसे अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित कर लिया गया। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान बनकर तैयार हुआ। इससे एक दिन पूर्व यानी कि 25 नवंबर को डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान सभा में कहा था कि भारतीय संविधान सभा के सदस्यों को बधाई दी जानी चाहिए कि उन्होंने बहुत ही कम समय में संविधान का निर्माण कर लिया है, जबकि संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, दक्षिण अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों की संविधान सभाओं ने अपने संविधान की रचना करने में एक लंबा समय लगाया था। उसको देखते हुए ही भारतीय संविधान सभा ने बहुत ही कम समय में संविधान का निर्माण कर लिया है। संविधान निर्माण से संबंधित विभिन्न समितियों में पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता वाली संघ संविधान समिति की तीन उपसमितियां थीं। उसमें एक उपसमिति संविधान संशोधन पर उपसमिति थी। इस समिति के अध्यक्ष Dr. Bhimrao Ambedkar थे और इसके अतिरिक्त उन्होंने चार अन्य सदस्य इसमें शामिल किए थे। साथ ही संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में 23 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को एक बहुसदस्यीय राष्ट्रीय ध्वज पर तदर्थ समिति का गठन किया गया था। इस समिति में सरोजनी नायडू, सी राजगोपालाचारी, मौलाना आजाद, फ्रैंक एंथनी, के एम मुंशी और अनेक सदस्यों के साथ Dr. Bhimrao Ambedkar भी शामिल थे, जिन्होंने राष्ट्रीय ध्वज पर तदर्थ समिति में एक सक्रिय सदस्य के रूप में भूमिका निभाई थी। अब डॉक्टर अंबेडकर जी के बारे में इतना कुछ जान लेने के बाद आइए वापस चलते हैं वीडियो की शुरुआत में, जहां हम इस बात के उत्तर की खोज कर रहे थे कि आखिर क्यों डॉक्टर अंबेडकर को ही संविधान का मुख्य वास्तुकार या निर्माता कहा जाता है, जबकि संविधान सभा की ज्यादातर बैठकों में औसतन 300 सदस्य मौजूद रहे थे और सभी सदस्यों को संविधान के निर्माण में समान अधिकार प्राप्त था। बात सिर्फ डॉक्टर अंबेडकर के व्यक्तित्व और विचारों के समर्थक ही नहीं कहते हैं, बल्कि भारतीय संविधान सभा के सदस्यों ने भी इसे स्वीकारा और विभिन्न अध्येताओं ने भी किसी न किसी रूप में इसे मान्यता दी। नेहरू के आत्मकथा Nehru a political biography by Michael Brecher 1959 के लेखक माइकल ब्रेचर ने अंबेडकर को भारतीय संविधान सभा का वास्तुकार माना और उनकी भूमिका को संविधान के निर्माण में फील्ड जनरल के रूप में रेखांकित किया। संविधान सभा के समक्ष संविधान प्रस्तुत करते हुए अपने अंतिम भाषण में डॉक्टर अंबेडकर ने गरिमा और विनम्रता के साथ इतने कम समय में इतना मुकम्मल और विस्तृत संविधान तैयार करने का श्रेय अपने सहयोगों को दिया था। लेकिन पूरी संविधान सभा इस तथ्य से परिचित थी कि यह एक महान नेतृत्वकर्ता का अपने सहयोगियों के प्रति प्रेम और विनम्रता का किया गया एक आभार है। अंबेडकर संविधान सभा की ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष थे, जिसकी जिम्मेदारी संविधान का लिखित प्रारूप तैयार करना और प्रस्तुत करना था। इस कमेटी में कुल सात सदस्य थे। संविधान को अंतिम रूप देने में डॉक्टर अंबेडकर की भूमिका को रेखांकित करते हुए भारतीय संविधान के ड्राफ्टिंग कमेटी के सदस्य टी टी कृष्णामाचारी ने नवंबर 1948 में संविधान सभा के सामने कहा था, संभवतः सदन इस बात से अवगत है कि आपने ड्राफ्टिंग कमेटी में से जिन सात सदस्यों को नामांकित किया है उनमें से एक ने सदन से इस्तीफा दे दिया है और इनकी जगह अन्य सदस्य ले चुके हैं। एक सदस्य जिनकी मृत्यु हो चुकी है और उनकी जगह कोई नए सदस्य नहीं आए हैं। एक सदस्य अमेरिका में थे और उनका स्थान अभी तक भरा नहीं गया है। एक अन्य व्यक्ति सरकारी मामलों में उलझे हुए थे और वह अपनी जिम्मेदारी का निर्वाह नहीं कर रहे थे। एक दो व्यक्ति दिल्ली से बहुत दूर थे और संभवतः स्वास्थ्य की वजहों से कमेटी की कार्यवाहियों में हिस्सा नहीं ले पाए। सो कुल मिलाकर यही हुआ कि इस संविधान को लिखने का भार डॉक्टर अंबेडकर के ऊपर ही आ पड़ा है। मुझे इस बात पर कोई संदेह नहीं कि हम सबको उनका आभारी होना चाहिए और उन्होंने इस जिम्मेदारी को इतने सराहनीय ढंग से अंजाम दिया है। डॉक्टर अंबेडकर के गंभीर अध्येता क्रिस्टोफर जाफ्लो लिखते हैं कि हमें ड्राफ्टिंग कमेटी की भूमिका का भी एक बार फिर से आकलन करना चाहिए। यह कमेटी सिर्फ संविधान के प्रारंभिक पाठों को लिखने के लिए ही जिम्मेदार नहीं थी, बल्कि उसको यह जिम्मा सौंपा गया था कि वह विभिन्न समितियों द्वारा भेजे गए अनुच्छेदों के आधार पर संविधान का लिखित पाठ तैयार करे, जिसे बाद में संविधान सभा के सामने पेश किया जाए। सभा के समक्ष कई मसौदे पढ़े गए और हर बार ड्राफ्टिंग कमेटी के सदस्यों ने चर्चा का संकलन और नेतृत्व किया था। अधिकांश बार यह जिम्मेदारी अंबेडकर जी को ही निभानी पड़ी थी। स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व, न्याय, विधि का शासन, विधि के समक्ष समानता, लोकतांत्रिक प्रक्रिया और धर्म, जाति, लिंग और अन्य किसी भेदभाव के बिना सभी व्यक्तियों के लिए गरिमामय जीवन भारतीय संविधान का आदर्श एवं दर्शन रहा है। इन शब्दों के निहितार्थ को भारतीय समाज में व्यवहार में उतारने के लिए वे आजीवन संघर्ष करते रहे थे। इसकी छाप भारतीय संविधान में देखी जा सकती है। भारत का नया संविधान काफी हद तक 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट और 1928 के नेहरू रिपोर्ट पर आधारित है, मगर इसको अंतिम रूप देने के पूरे दौर में अंबेडकर जी का प्रभाव बहुत गहरा था। डॉक्टर अंबेडकर भारतीय संविधान की सामर्थ्य एवं सीमाओं से बखूबी अवगत थे। इस संदर्भ में उन्होंने कहा था कि संविधान का सफल या असफल होना आखिरकार उन लोगों पर निर्भर करेगा जिन पर शासन चलाने का दायित्व है। वे इस बात से भी बखूबी परिचित थे कि संविधान ने राजनीतिक समता तो स्थापित कर दी है, लेकिन सामाजिक और आर्थिक समानता हासिल करना अभी बाकी है, जो राजनीतिक समानता को बनाए रखने के लिए बहुत जरूरी है। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आज के इस शख्सियत कार्यक्रम में, खास करके तब जबकि आज संविधान दिवस है, तब आपने इस बारे में काफी अच्छा सीखा होगा और जानकारी इकट्ठी करी होगी। इसी प्रकार से अगली बार हम किसी नए शख्सियत को आपके समक्ष प्रस्तुत करेंगे और जानेंगे उनके जीवन के बारे में। आपको ये कार्यक्रम कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें। धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.